Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं डॉक्टर नम्रता। दोस्तों, आज मैं आप सभी से बात करूंगी खून की नलियों में जमे हुए cholesterol को कम करने के लिए टॉप टेन सुपर Foods के बारे में। दोस्तों, cholesterol आजकल बहुत ही ज़्यादा कॉमन समस्या होती जा रही है। करीब 10 में से एक लोगों को cholesterol की समस्या होती है। दोस्तों, वैसे तो cholesterol के कोई भी symptoms नहीं होते हैं, लेकिन cholesterol धीरे धीरे हमारी खून की नलियों में जमा होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारी गंभीर बीमारियां उत्पन्न होती हैं, जैसे कि Heart Attack, हाइपरटेंशन, स्ट्रोक। दोस्तों, cholesterol हमारी डाइट और रूटीन से पैदा होने वाली एक समस्या होती है। तो अगर अपनी लाइफस्टाइल को सुधार लें और अपनी डाइट हैबिट्स को चेंज कर लें तो हम अपने cholesterol को कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपसे मैं टॉप टेन सुपर Foods के बारे में डिस्कस करूंगी, जिसको आप इस्तेमाल करें तो डेफिनेटली आप अपने cholesterol को कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखें और मेरे साथ बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, चलिए बात कर लेते हैं cholesterol को कम करने के लिए टॉप टेन सुपर Foods के बारे में। दोस्तों, cholesterol क्या होता है, इसके पीछे क्या-क्या कारण होते हैं, इसके लक्षणों के बारे में और इसका होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया हुआ है, जिसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगी, तो आप उस वीडियो को जरूर चेक करें। तो दोस्तों, चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। हम बात कर लेते हैं कौन से वो टॉप टेन सुपर Foods हैं जिसको आप अपनी डाइट में शामिल करके cholesterol को कम कर सकते हैं। दोस्तों, नंबर वन सुपर फूड रहेगा होल ग्रेन्स। दोस्तों, जिसमें कि ओट्स, बार्ले और सोरगम। दोस्तों, ओट में बीटा ग्लूकन पाया जाता है, फाइबर्स बहुत प्रचुर मात्रा में होते हैं, तो ये cholesterol को कम करने में बहुत ही हेल्पफुल होता है। और ज्वार क्रूशियल सीरल होता है जो कि हमारे cholesterol को कम करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है, तो आप इनको अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। उसके बाद नंबर टू सुपर फूड रहेगा ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स। दोस्तों, हरी सब्जियों में फाइबर्स बहुत प्रचुर मात्रा में होते हैं, जैसे कि भिंडी, शिमला मिर्च, परवल। इसको आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं, ये हमारे cholesterol के लेवल को कम करने में हेल्पफुल होते हैं। Number three super food nuts, specially almond and walnut. दोस्तों दोस्तों इसमें विटामिन ई बहुत प्रचुर मात्रा में होता है, सॉल्युबल फाइबर्स इसमें पाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं जो कि cholesterol को कम करने में हेल्पफुल होते हैं। उसके बाद फोर्थ सुपर फूड रहेगा seeds, specially flax seed and chia seeds. दोस्तों, चिया सीड और फ्लैक्स सीड्स में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, फाइबर्स बहुत ज़्यादा होते हैं और ये वाटर को एब्जॉर्ब करता है, तो लाइपोलिटिक्स होते हैं, ये फैट को रिड्यूस करते हैं, तो हमारी बॉडी में ये बैड cholesterol को रिमूव करते हैं, गुड cholesterol को इन्हांस करते हैं। नंबर फाइव सुपर फूड रहेगा गार्लिक। दोस्तों, गार्लिक में एलिसिन नाम का सल्फर कंपाउंड पाया जाता है जो कि एंटीऑक्सीडेंट होता है और ये प्रोटेक्टिव होता है, हमारे हार्ट को प्रोटेक्ट करता है, हमारी आर्टरीज़ को प्रोटेक्ट करता है। आर्टरीज़ में जो भी ब्लॉकेज होता है, प्लाक फॉर्मेशन को रोकता है ये। तो आप लहसुन को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। तो लहसुन कच्ची, कच्चे लहसुन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लहसुन के दो क्लोव को आप अर्ली मॉर्निंग में चबा करके खाएं, डेफिनेटली आपको बहुत आराम मिलेगा। Number six super food fish, specially salmon fish. दोस्तों सालमन फिश में ओमेगा थ्री बहुत प्रचुर मात्रा में होता है, विटामिन ई बहुत प्रचुर मात्रा में होता है। दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं फ़िश में, तो आप फ़िश को भी अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कर सकते हैं। उसके बाद नंबर सेवन सुपर फूड रहेगा ऑलिव ऑयल। दोस्तों olive oil cholesterol reducing properties पाई जाती हैं। ये हमारे ब्लड में बैड cholesterol को रिमूव करता है, गुड cholesterol के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, हमारे हार्ट के लिए प्रोटेक्टिव होता है। तो आप ऑलिव ऑयल को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑलिव ऑयल को आप कुकिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप उसको सैलड पे स्प्रिंकल करके खा सकते हैं। एट्थ सुपर फूड रहेगा एप्पल। दोस्तों अगर आप रोज़ाना एक एप्पल खाते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, क्योंकि एप्पल में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, डाइटरी फाइबर्स होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जिसकी वजह से ही हमारे cholesterol के लेवल को रिड्यूस करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो आप अपनी डाइट में एक एप्पल को ज़रूर शामिल करें। नेक्स्ट नाइन्थ सुपर फूड रहेगा ग्रीन टी। दोस्तों ग्रीन टी में पॉलीफिनॉल्स पाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, जिसकी वजह से हमारे ये cholesterol को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। तो आप per day three to four cup green tea use कर सकते हैं, डेफिनेटली आपको बहुत आराम मिलेगा। नेक्स्ट टेंथ सुपर फूड रहेगा सोयाबीन। दोस्तों सोयाबीन में प्रोटीन बहुत प्रचुर मात्रा में होता है, डाइटरी फाइबर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, सॉल्युबल फाइबर्स पाए जाते हैं, जिसकी वजह से ही हमारे cholesterol के लेवल को रिड्यूस करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, हार्ट के लिए प्रोटेक्टिव होते हैं। तो दोस्तों आप सोयाबीन को भी अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कर सकते हैं। दोस्तों इन टेन सुपर फूड्स को आप अपनी डाइट में प्रतिदिन शामिल करें, धीरे धीरे आपके cholesterol के लेवल कम होने लग जाएगा। साथ में आप अपने अपने रूटीन में भी थोड़ा बदलाव लाएं, अपने वेट को आप रिड्यूस करने की कोशिश करें, एक्सरसाइज करें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं, अपने स्ट्रेस को दूर रखें, नियमित रूप से आप योगा करें, डेफिनेटली आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। सो फ्रेंड्स ये था डिस्कशन cholesterol को रिड्यूस करने के लिए टॉप टेन सुपर फूड्स के बारे में। आई होप ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching, wishing all very good health.